नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। और इस साल की शुरुआत हम करेंगे इस पहले ट्यूटोरियल से, जिसमें हम बनाएंगे Mithila Painting एक Peacock की। तो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये लिया है A4 साइज़ का एक पेपर, जो कि 300 GSM का थिक पेपर है। मैं पेन्स इस्तेमाल कर रही हूँ, ब्लैक कलर के रोटरिंग पेन्स, बट आप चाहे तो कोई भी ब्लैक पेन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यूज़ करूँगी Acrylic Paint, जो मैं आपको आगे भी दिखाऊंगी कैसे करना है। और ब्रश जो है, ये 2 नंबर का ब्रश है, थिन ब्रशेस, जो Round ब्रशेस हैं वो हम इस्तेमाल करेंगे। तो हम धीरे धीरे वैसे भी आगे जब बढ़ेंगे तो मटेरियल के बारे में और डीपली जानेंगे। सबसे पहले हम शुरू करेंगे बॉर्डर से। तो बॉर्डर के लिए आप जैसा देख सकते हैं, मैंने सबसे पहले लाइंस बनाना है चारों तरफ। और जो ये Mithila Painting है ये बिल्कुल फ्री हैंड किया जाता है। अगर आप Beginner हैं तो आप स्केल और पेंसिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट कोशिश कीजिए जितनी हद तक हो सके फ्री हैंड करने का। तो इस तरह से हम डबल लाइंस करेंगे। डबल लाइंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है Mithila Painting के लिए, और इसको Madhubani Painting भी कहा जाता है, बट ये इसका ओरिजिनल नाम जो है वो Mithila Painting है। तो हम Mithila Painting ज़्यादा बोलेंगे। तो Mithila Painting के लिए जो है डबल लाइंस का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। वो बहुत ही यूनिक फीचर है Mithila Painting का, तो इसीलिए हम हर जगह डबल लाइंस करेंगे अधिकतर। तो वो मैं आपके, आपको आगे वीडियो में दिखाती चलूँगी। तो सबसे पहले मैंने ये ऐसे बॉर्डर बना लिया, लगभग आप 1 सेंटीमीटर का, और ऊपर नीचे थोड़ा चौड़ा बॉर्डर बनाएंगे। उसके लिए पहले ये एकदम फाइन वाले बॉर्डर बनाएंगे। कह लो आप you know अंदाजे से अगर लगाना है तो 0.5 सेंटीमीटर का ये पतला पतला बॉर्डर, और ये दो दो उंगल का छोड़ के, या फिर अगर आप चाहें तो उसको पतला भी रख सकते हैं थोड़ा और। तो मैं आपको ये एग्जैक्ट मेजरमेंट तो नहीं बता सकती, बट अंदाजे से करना है आपको, ताकि बीच का जो है वो हमें थोड़ा स्क्वायर जैसा दिखे, जो बीच का जहाँ पे हमारा मेन Peacock डिज़ाइन आने वाला है। तो इस तरह से चौड़ा बॉर्डर दोनों साइड और बीच का ये स्क्वायर आ गया जहाँ पे मेन डिज़ाइन आएगा, और चारों तरफ एक बॉर्डर। तो इस तरह से हमें फ्रेम तैयार करना है अपनी पेंटिंग के लिए। उसके बाद मैं दिखाऊंगी आपको कि सर हर बॉर्डर में क्या-क्या आने वाला है। तो सबसे टॉप वाले से हम शुरू करेंगे, जो सबसे बाहरी का हिस्सा है उसमें ऐसे गोल गोल डिज़ाइंस करने हैं हमें। तो इस तरह से हम करते चलेंगे, जैसा आप देख सकते हैं इस तरह से हमें गोल गोल डिज़ाइंस करने हैं। और उसके बाद जो, जो पतले पतले वाले बॉर्डर्स हैं उसमें हम ऐसे ही बस भरते चलेंगे, you know जैसे छोटे छोटे डिज़ाइंस ऐसे। अगर मैं आपको थोड़ा ऐसे पेपर पे दिखाऊं तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे करना है एक्चुअली। ऐसे वाले डिज़ाइंस आपको भरने हैं, क्योंकि वो छोटा जगह है ना तो उतनी अच्छे से दिख नहीं रहा था। तो इस तरह से आपको करना है, और जो डायरेक्शन है वो आपको चेंज कर देना है ऊपर नीचे का। तो जो नीचे वाले हैं उसमें मैंने आपको दिखाया, और ऊपर से बस डायरेक्शन चेंज करना है ताकि वो डार्क जो है ऊपर का जो डार्क लाइन बनता है वो अच्छे से दिखे, दोनों तरफ से दिखे, ना कि एक तरफ से। उसके बाद बीच में हम क्या करेंगे, ट्रायंगल्स बनाएंगे। तो मैंने डॉट्स दे दिए ताकि आपको ट्रायंगल बनाने में आसानी है, चूँकि ये फ्री हैंड कर रहे हैं। मैंने जैसा आपको पहले भी कहा, आप चाहें तो स्केल पेंसिल से ये सब ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन जो आप पेन से फेरें उसके ऊपर, पेंसिल के ऊपर, वो फ्री हैंड ही कीजिए ताकि आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी होगी और उससे वो इफ़ेक्ट भी आता है, थोड़ा रॉनेस आता है। एकदम से परफेक्ट लाइंस बनाएंगे तो वो फोक आर्ट का जो रॉनेस है वो चला जाता है। तो इस तरह से हमने ये कर लिया, ट्रायंगल्स बना लिए। अब इसके बीच में हमें बनाना है ऐसे वाले डिज़ाइंस। तो हम इसमें भी देखो, हर जगह देखो तो आप डबल लाइंस कर रहे हैं। तो इस तरह से आगे बढ़ना है और यहाँ पे फ्लोरल पैटर्न पैटर्न बनाना है और दोनों तरफ वैसे ही करना है। तो यहाँ पे डबल लाइन, वापस से अंदर थोड़ा सा बॉर्डर जैसा, छोटे छोटे सर्कल वाले डिज़ाइंस। इससे ना बहुत प्यारा लगता है ये जो छोटे छोटे सर्कल वाले डिज़ाइंस आप कई बार इस्तेमाल करते हुए देखेंगे मुझे, और इससे बहुत प्यारा आ जाता है। तो इस तरह का, तो आप मैंने जैसा कहा चौड़ा बॉर्डर भी रख सकते हैं, पतला बॉर्डर भी रख सकते हैं, जैसा भी आपके हिसाब से आपको जो कन्वीनियंट लगे, आपको जो सुंदर लगे। तो मैं ऐसा कर रही हूँ। जैसे ये मैंने, मेरे कहने का मतलब है कि ये जो चौड़ा वाला जो है ना, आप इसको थोड़ा और छोटा भी बना सकते हैं। और इसके अंदर हम भरेंगे फाइन लाइंस, जो ऊपर वाले जो सर्कल्स हमने ड्रॉ किए थे, तो इसके अंदर हम भरेंगे फाइन लाइंस, एक छोड़कर एक, हमेशा ये ध्यान रखना है आपको, हमेशा एक छोड़कर एक करना है। तो दूसरी तरफ भी मैं दिखाऊंगी, जैसे आप इस तरफ टर्न करेंगे पेपर को तो इस तरफ आप करेंगे, तो ऐसे करना है आपको फाइन लाइंस, एक छोड़कर एक हमेशा, बिल्कुल, और पूरी तरह से भर देना है। तो मैं पूरी तरह से भर के दिखाऊंगी तो बहुत लंबा चला जाएगा ये वीडियो, तो मैं आपको हल्के छोटे छोटे एग्जाम्पल दे रही हूँ कि इस तरह से आपको बनाना है, ऊपर नीचे पूरा कंप्लीट करना है ऐसे ही बॉर्डर को। उसके बाद हम शुरू करेंगे मेन डिज़ाइन आपका Peacock का। तो इस तरह से हमें जाना है। सबसे पहले फेस से शुरुआत करेंगे और पहले ये स्ट्रक्चर हम तैयार करेंगे। और याद रखना है इसमें भी डबल लाइंस, सब जगह डबल लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहा जाता है ऐसा, अगर आप Mithila कलाकारों से पूछेंगे कि ये डबल लाइंस क्यों बनाते हैं, तो अगर इसका सिंपल लॉजिक देखें तो ये क्या करता है कि कलर्स को और पैटर्न्स को एक दूसरे से सेपरेट करता है। तो जब आपकी पेंटिंग कंप्लीट हो जाती है तो ये डबल लाइंस जो है आपकी पेंटिंग को हाईलाइट करता है, अगर इसको लॉजिकली देखें तो। पर अगर आप एकदम कलाकारों से पूछेंगे वहाँ के कि ये डबल लाइंस क्यों बनाते हो आप, तो वो बोलते हैं ये जो दो लाइन होते हैं वो शिव और शक्ति जो होता है ना, उसके, उसका प्रतीक होता है। तो शिव और शक्ति जो है हमेशा साथ में रहते हैं, इसीलिए ये डबल लाइंस जो है उसका प्रतीक है Mithila कला में। तो इसीलिए इसका इस्तेमाल इतना होता है डबल लाइंस का। पर अगर आप देखें तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। जैसे ही आप पूरी तरह से पेंटिंग आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो आप देखोगे कि ये डबल लाइंस बिल्कुल हाईलाइट कर देता है आपकी पेंटिंग को, क्योंकि वो वाइट वाइट लाइन, ये डबल लाइन के अंदर कुछ भी हम कलर्स नहीं भरेंगे, ये बिल्कुल वाइट वाइट लाइन होता है और काफ़ी मदद करता है हमें एक पैटर्न को दूसरे पैटर्न से सेपरेट करने में, एक कलर को दूसरे कलर से सेपरेट करने में। तो जैसे ही आप अलग अलग पैटर्न्स, अलग अलग डिज़ाइंस भरेंगे तो आपको दिखेगा वो डिफरेंस एंड में। तो इस तरह से हमें डिज़ाइन करते जाना। और Peacock जो होता है ना Mithila कला में काफ़ी पंख से हम सजा सकते हैं, अलग अलग डिज़ाइंस बना सकते हैं। तो ये एक तरह का Peacock है, तो काफ़ी यूनिक सा डिज़ाइन है, तो इसको आप ऐसे करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक और लाइन किया। मैं एक, एक मैंने बनाया था एक Peacock और मछली को भी साथ में कंबाइन करके भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं, वो भी मैं आपको आ, करके दिखाऊंगी एक ट्यूटोरियल में अलग से। पर आज हम ये बिल्कुल ऐसे वाला डिज़ाइन बना रहे हैं। ये भी एक बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है Peacock का। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो आप चाहो तो मेरे Instagram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो एट दत्ता अनुश्री पे। वहाँ पे भी मैं बहुत सारे पर्सनल डिज़ाइंस भी शेयर करती हूँ, बहुत सारे थोड़े कॉम्प्लेक्स आर्टवर्क्स भी शेयर करती हूँ। तो हम धीरे धीरे इस चैनल पे थोड़े कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स आर्टवर्क्स भी देखेंगे। तो Beginners के हमने बहुत सारे ऑलरेडी कर चुके हैं हम, तो हम थोड़े थोड़े धीरे धीरे अब कॉम्प्लेक्स आर्टवर्क्स देखेंगे। आ, मैं आगे के ट्यूटोरियल्स में थोड़ा कैनवस पे ट्राई करूँगी, कैनवस पे आपको दिखाने की कोशिश करूँगी, बड़े बड़े कैनवस पे हम Mithila Painting कैसे बना सकते हैं। तो इसीलिए अभी चूँकि लास्ट ईयर मैं खुद सीख रही थी इस पेंटिंग को, जो लोकल आर्टिस्ट हैं उनसे सीखा है मैंने ये पेंटिंग, तो ताकि मैं आपके लिए और अच्छे ट्यूटोरियल्स बना सकूं। तो इसलिए लास्ट ईयर ट्यूटोरियल्स उतने सारे नहीं आ पाए, उसके लिए आई एम रियली सॉरी वो, बट मैं खुद सीख रही थी ताकि मैं आपको और अच्छे से और अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स और अच्छे अच्छे ड्राइंग्स करके दिखाऊं, ताकि आप खुद इस कला को सीखें और आप मेरी तरह एक्सपर्ट बन जाएं इस कला में। खैर मैं अपने आप को एक्सपर्ट नहीं बोलूँगी, बट हाँ मतलब आप भी बहुत सुंदर सुंदर पेंटिंग्स खुद से सोच कर डिज़ाइंस बना सकें। तो इसलिए हम आगे बढ़ते हैं ऐसे ऐसे। और बॉर्डर्स का जो ये डिज़ाइन कर रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है Mithila कला में। जब भी आप कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं तो अंदर बॉर्डर्स से काफ़ी भरा जाता है। अगर आप देखेंगे तो जैसे ये पंख का डिज़ाइन बनाया तो उसमें भी साइड में बॉर्डर्स ज़रूर देना है, ये ध्यान रखना है। ये बहुत ही यूनिक फीचर, अगेन जैसे डबल लाइन का एक यूनिक फीचर है, वैसे ही ये बॉर्डर वाला भी यूनिक फीचर है Mithila कला का। तो ये आपको ध्यान देना है। इस तरह से हम एक और इधर थोड़ा सा मेरा ये थोड़ा गड़बड़ हुआ है यहाँ पे, पर आप उसको ध्यान देना कि अच्छे से पहले से डबल लाइन कर लेना, और वहाँ पे भी बॉर्डर ये जो छोटे छोटे सर्कल्स वाला बॉर्डर है ना वो भी आएगा उधर, तो इस तरह से सुंदर लग, दिखेगा ये। तो यहाँ हम आगे बढ़ेंगे और इस तरफ भी सेम सेम करेंगे, दोनों तरफ के पंख जो हैं यूनिक एक जैसे लगने चाहिए, तो बिल्कुल वैसे करेंगे, तो सेम डिज़ाइंस बनाएंगे। और लास्ट में ये हम छोटे छोटे और पंख ऐसे निकालेंगे। तो ये बिल्कुल डिज़ाइन जैसा है, तो एकदम से आप उसको Peacock से मैच करके नहीं देखेंगे, ये Peacock का डिज़ाइन है ऐसे करके देखेंगे। और बाद में हमें पूरी तरह से जो है ना चारों तरफ जो है Peacock के ऐसे ऐसे ब्रांचेस निकालने हैं, ऐसे पेड़, जैसे कि वो एक जंगल में है, पंख फैलाए हुए ऐसे, इस टाइप का ये डिज़ाइन है। तो Mithila कला में ये भी बहुत कॉमन है कि चारों तरफ से फूल पत्तियों से भर दिया जाता है।
तो मैंने आज सोच के रखा है पूरी तरफ से छोटे छोटे पत्ते आपको दिखाऊंगी कि कैसे आप पत्तों से भर सकते हैं डिज़ाइन को, पर आप चाहें तो उसमें फूल भी इंक्लूड कर सकते हैं, वो भी बहुत सुंदर दिखेगा। छोटे छोटे फ्लावर्स भी बना सकते हैं। इस तरह से हम आगे इसको थोड़ा सा डार्क करेंगे। ये इसमें भी ब्रांचेस के भी बहुत सारे डिज़ाइंस आते हैं, वो हम आगे अलग पेंटिंग्स में देखेंगे। पर इसमें मैंने सिंपल सा रखा है, ब्लैक कलर से थोड़ा डार्क कर दिया है, थोड़े मोटे बना दिए ब्रांचेस। और इसको ना पूरी तरह से आपको भर देना है, बिल्कुल पूरी तरह से जो है ना लीव से भर देना है इस तरह से। और जैसे आप दूसरे लेयर के लीव्स बनाएंगे तो एक से एक सटा के रखना है, छोटे छोटे लाइन से सटा देना है आपको, एक लीव से दूसरे लीव को जोड़ना है। तो इस तरह से कहीं भी खाली जगह मत छोड़ना, पूरी तरह से सटा के जितना रखोगे उतना अच्छा डिज़ाइन दिखेगा। पूरी तरह से इस तरफ, जैसे यहाँ पे भी एक लीफ के ऊपर लीफ, उसको भी जोड़ना है छोटे छोटे लाइन से ताकि वो घना दिखे पूरी तरह से। और सब तरफ ये रिपीट करना है, चारों तरफ जो खाली जगह बची है पूरी तरह से उसको भर देना है ये लीफ से। और आगे भी आप चाहे तो ऐसे ब्रांचेज एक्सटेंड कर सकते हो, आप कैसे भी डिज़ाइन डाल सकते हो ना, कर्व में थोड़े लचीले से थोड़े सुंदर से दिखने वाली ये डिज़ाइन है। तो ऐसा दिखेगा जब आपका कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरह से डिज़ाइन। शुरू करेंगे रंगों से। और यहाँ मैंने फिर जैसे मैंने शुरू में दिखाया था Acrylic Paint का इस्तेमाल कर रही हूँ। कई बार लोग पूछते हैं वाटर कलर्स से भी कर सकते हैं, आप कर सकते हो, पर Acrylic Paint का जो है ना इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। देखो कितने अच्छे से एकदम सूखने के बाद अच्छा वो मोटा दिखता है। वाटर कलर जो होता है थोड़ा पतला होता है तो वो आ, वो ना थोड़ा शेडेड आएगा, वो अच्छे से यूनिफॉर्म नहीं आएगा। यहाँ मैं कर रही हूँ रेड कलर से फाइन लाइंस, एक एक छोड़ा है मैंने बीच में ऑरेंज से करने के लिए। आप चाहे तो सिर्फ रेड ब्लैक रख सकते हैं, पर देखो ऑरेंज डालने से वो और ज़्यादा प्यारा दिखता है। रेड और ऑरेंज का कॉम्बिनेशन काफ़ी इस्तेमाल होता है Mithila Painting में और काफ़ी अच्छा भी दिखता है। और इस तरह से हम चारों तरफ ना सर्कल के बॉर्डर को थोड़ा थिक कर लेना है ताकि वो एकदम से भर जाएगा। जैसे ही आप देखोगे वो एकदम से भर जाएगा। उसके बाद हम करेंगे ये जो छोटू वाला बॉर्डर डिज़ाइन, जो चौड़े वाला बॉर्डर डिज़ाइन था, इसको हम भरेंगे। इसमें भी वही red line orange line, red line orange line, एक एक छोड़कर और फिर उसको थोड़ा सा डार्क कर लेना है। रेड लाइन ऑरेंज लाइन, ऐसे ही इस तरफ भी करना है हमें। Red line orange line dark कर लेना है उसको। Red line orange line, fine lines, तो लाइंस बहुत आएंगे, फाइन लाइंस आपको ये ध्यान देना है। यहाँ भी हम बीक जो है, जो उसका चोंच है Peacock का, उसमें भी रेड लाइंस से और फिर साइड में थोड़ा डार्क कर लेना है उसको। तो ये मैं सारे Rotoring पेन का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अलग अलग पेन ऑफ कोर्स थोड़ा इफ़ेक्ट में फ़र्क आएगा, बट अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं, सिर्फ पेंटिंग को ट्राई करना चाह रहे हैं, तो रोटरिंग पेन जो होता है वो थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, उसको मेंटेन करना पड़ता है, उसकी इंक सूख जाती है तो उसको बहुत वॉश करना पड़ता है एंड ऑल दैट। तो वो आप इनिशियली आप स्किप कर सकते हो वो चीज़, वो थोड़ा टीडियस है तो आप उसको इनिशियली स्किप कर सकते हैं और आप कोई भी ब्लैक पेन और कोई भी यू नो फाइन लाइनर्स या किसी से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे जैसे देखो हम कलर भरते जा रहे हैं, डिज़ाइन भरते जा रहे हैं, वैसे वैसे ये उभर रहा है। और ये फाइन लाइंस जो ये ब्लैक वाले जो मैं अभी पंख में कर रही हूँ एक छोड़कर एक, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है Mithila Painting का। ये हर जगह आपको ध्यान देना है कि ये फाइन लाइंस आने ही चाहिए। ये जो है यूनिक बनाता है, यही दिखाता है कि ये जो है सेपरेट करता है बाकी के आर्ट वर्क से, ये Mithila Painting का ही फीचर है, तो ये आपको ध्यान देना है। तो इस तरह से करने के बाद ऐसा दिखेगा। और गर्दन में डिज़ाइन, किसी भी एनिमल को जब हम ड्रॉ करते हैं Mithila Painting में तो उसके नेक में डिज़ाइन ज़रूर बनाना है, ऐसे बॉर्डर वाले छोटे यहाँ बनाओ, क्योंकि यहाँ पे चूँकि मेरे Peacock का नेक बहुत छोटा सा पतला सा है तो कम ही डिज़ाइन बनाओ, लेकिन आपको नेक में कुछ तो बॉर्डर डिज़ाइन बनाना ही बनाना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरह से ये सारी चीज़ें ना फीचर्स हैं Mithila Painting के, ये होने ही होने चाहिए, तभी आपकी पेंटिंग जो है वो Mithila Painting जैसी दिखेगी, वरना वो अलग ही डूडल जैसा दिखने लगता है, फिर वो आ, चला जाता है, वो फोक आर्ट वाला चार्म जो है ना वो चला जाता है। यहाँ पे मैं अलग डिज़ाइन कर रही हूँ, ऐसे आप देखो लाइन लाइन खींच रही हूँ, बट थोड़ा सा गैप बीच में छोड़ा है मैंने, और यहाँ पे मैंने पीला रंग भर दिया है। तो इस तरह से आपको भरते जाना है पैटर्न, और कुछ नहीं है, ये काफ़ी आसान सा है, पर आपको बस ध्यान देना है कि अलग-अलग कलर कॉन्ट्रास्ट। और देखो बॉर्डर जब आप, जो मैं डबल लाइन का बोल रही थी और वो बॉर्डर जो ब्लैक वाले छोटे-छोटे सर्कल्स वाले बनाए हैं, देखो कैसे उभर रहा है। जैसे जैसे आप कलर भर रहे हो, जैसे जैसे पैटर्न्स भर रहे हो, वो आपको हेल्प करता है। यहाँ भी हमें एक छोड़कर एक फाइन लाइंस, यहाँ थोड़े और बॉर्डर ऐड कर देते हैं ऊपर तक, तो वो और अच्छा दिखेगा इस तरह से। और यहाँ भी फाइन लाइंस वापस से, और फिर हम यहाँ भी फाइन लाइंस, रेड ऑरेंज, ऐसे अलग-अलग कलर्स आप इस्तेमाल करेंगे ना, रेड ऑरेंज काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है साथ में भी। और जब भी आप फाइन लाइंस डार्क वाले करो, ब्लैक फाइन लाइंस करो, और जो आपने कलर जो बीच में छोड़ दिया है गैप, या तो आप उसमें रंग भर सकते हो या वापस से फाइन लाइंस ही कर सकते हो, डिपेंड करता है। अब हम बीच के लिए थोड़ा पेंसिल से मार्क बना लेंगे, क्योंकि हमें उस पर कुछ बनाना है, तो एकदम से अंदाज़ा गड़बड़ ना हो जाए। ये दोनों पंख पे हम ऐसे वाले डिज़ाइंस पेंसिल से मार्क करके बना लेंगे। तो ये हमने कर लिया है।
इस तरह से। और वहाँ भी थोड़ा सा मुझे लगा कि वो लाइन से थोड़ा दूर करना था, इसलिए लाइन को मैंने पेंसिल से कर लिया, क्योंकि ये आ, हम डायरेक्टली करते तो गड़बड़ हो जाता है, इसलिए पेंसिल से कर दिया मैंने। अब इसमें हम पेन फिराएंगे। कभी-कभी ये पेन को थोड़ा साफ़ करना पड़ता है क्योंकि रोटरिंग पेन के अंदर हम ink भरते हैं तो वो ink लीक ना हो जाए, इसलिए मैंने कहा कि अगर आप एकदम से स्टार्ट कर रहे हो तो आप कोई सिंपल सा ब्लैक मार्कर से भी कर सकते हो, सीखने के लिए अगर कर रहे हो। पर रोटरिंग पेन का ट्रस्ट मी बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। प्रोफेशनली अगर आप कर रहे हैं तो आप इसको बाय कर सकते हैं, पर जैसा मैंने कहा इसको थोड़ा मेंटेन करना पड़ता है, इसकी ink सूख जाती है, तो इसलिए आपको हमेशा चालू रखना पड़ेगा इसको, या फिर अगर आप यूज़ नहीं कर रहे तो वॉश करके रख दो, ऐसा है। ये छोटे वाले जो हमने साइड में पंख क्रिएट किए थे उसमें ये सिंपल सा डिज़ाइन इस तरह से करना है बस। अब ये यहाँ पे हम रेड कलर से भर रहे हैं। ये भी वापस मेरा रोटरिंग पेन ही है, बट अगर आप चाहें तो Acrylic Paint भी यहाँ भर सकते हैं या फिर आ, कोई भी पेन से ये कलर भर सकते हैं। तो इस तरह से हम बाकी के जो बचा हुआ पंख है इस तरह वो ग्रीन पेन से मैंने किया है, और यहाँ ऑरेंज से यहाँ ऑरेंज कलर भर रही हूँ मैं, इसमें भी ऑरेंज कलर से हाईलाइट कर रही हूँ, और एक एक छोड़ के किया है क्योंकि दूसरा जो छोड़ा है उसमें मैं दूसरा कोई कलर करने वाली हूँ। तो इस तरह से हम उसको डार्क कर लेंगे। डार्क करते ही देखो साइड में जैसे ही आप फाइन लाइंस भरते हो और उसको डार्क कर देते हो ना, तो वो एक अलग इफेक्ट आ जाता है, तुरंत ही दिखने लगता है वो। तो इसीलिए जैसे ये रेड भी किया है, मैं डार्क करने वाली हूँ इसको साइड से, तो एकदम से इफेक्ट अच्छा दिखता है। अब यहाँ पे मैंने blue पेंट लिया और ब्रश से कर रही हूँ, चूँकि इस रंग का मेरे पास पेन नहीं है तो इसलिए मैं ब्रश से कर रही हूँ। अगर आपको थोड़ा कंफर्टेबल नहीं है ब्रश से, क्योंकि ब्रश से डिफ़िकल्ट होगा ये करना, एकदम थिन ब्रश लेना है, फाइन, या स्पाइरल डिज़ाइन भी बनाना है, तो अगर आपको ब्रश से नहीं है तो आप इस कलर का पेन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हम ये लास्ट में थोड़ा सा डार्क लाइन करके हाईलाइट कर देंगे इस तरह से, चेक पैटर्न यहाँ पे वही सेम blue कलर एक एक छोड़कर हमेशा, क्योंकि बाकी के इसमें हम कोई और पैटर्न करेंगे। यहाँ पे भी blue कलर से, जैसे हमने बीच में ग्रीन डाला है, यहाँ पे हम blue डालेंगे। तो अलग-अलग कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स, अलग-अलग कलर कॉम्बिनेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी पेंटिंग को बनाने के लिए। और यहाँ पे हम ऑरेंज डालने वाले हैं। तो बस अब लास्ट का हमें बच गया आँख, और आँख हम हमेशा आखिरी में बनाते हैं Mithila painting में, ये मैंने आपको पहले भी बताया है। तो इस तरह से हमारी पेंटिंग ख़त्म हो गई और ऐसे दिखने वाली आपकी पेंटिंग एक बार बन जाए तो। धन्यवाद आप सबका मेरे चैनल को देखने के लिए। ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि कैसी लगी आपको ये पेंटिंग।